आजम जैन धर्म के जैन आगम सास्त्रों के अनुसार जानेंगे कि आखिर वैक्रिय शरीर और आहारक सरीर कितने प्रकार का होता है और वो कैसा होता है, कितनी उंचाई वाला होता है, क्या ये सरीर मनुश्य को प्राप्त हो सकता है, कौन हगदार है इन सरीरों का इन सब के बा तो बगवान महावीर जवाब देते हुए बताते हैं कि वैक्रिय शरीर एक इंद्रियत जीवों में केवल वायुकाई के जीवों के ही होता है। प्रथम नरक में 500 धनुष्य लेकर गटता हुआ प्रथम नरक में 7 धनुष, 3 हाथ और 6 अंगुल का होता है। बवनवासी वानव्यंतर, जोतिश, सौधर्म और इसान कल्पवासी देवों का भवधारनिय शरीर 7 रतनी या 7 हाथ का होता है। सनतकुमार माहेंद्र देवों का भवधारनिय शरीर 6 हाथ का होता है। ब्रह्म लांतक देवों का 5 हाथ का महा सुक्र सहस्रार देवों का 4 हाथ का आनत, प्रानत, आरन, अच्युत देवों का 3 हाथ का तो ग्रेवेयक देवों का 2 हाथ का और अनुत्तर विमानवासी देवों का भवधारनिय शरीर 1 हाथ का होता है। जो तिर्यंच गर्बज है और जो मनुश्य गर्बज है उनके भवधारनिय वैक्रिय शरीर नहीं होता है किन्तु लब्दी प्रत्याई जनीत वैक्रिय शरीर ही किसी किसी के होता है सब में नहीं होता है उनमें भी वो कर्म भूमिज, संक्यात वर्ष युक्त और परियाप्त जीवों के ही होता है उत्तर वैक्रिय शरीर, मनुष्य के उत्कृष्ट कुछ अधिक एक लाक योजन की अवगाहना वाला होता है और देवों के एक लाक योजन अवगाहन वाला होता है तिर्यंचो के उत्कृष्ट सो योजन अवगाहना वाला हो सकता है आगे गोतम भगवान महावीर से आहरक सरीर के बारे में पूस्ते हैं तो भगवान जवाब देते हुए बताते हैं कि जब किसी चतूर्दस पूर्वधर अप्रमत सादू या रिद्धी प्राप्त मुनी को ध्यान की अवस्ता में किसी गहन सूक्ष्म तत्व के विसई में कोई शंका होती है तो उस समय उस छेत्र में केवली भगवान का अभाव होने पर वे आहरक सरीर नाम कर्म का उपारजन करते हैं और प्रमत सहियत होते ही उनके मस्तिश्क से रक्त मांस हड़ी आदी से रहित एक हाथ का सफेद वर्न वाला मनुश्य के आकार का सर्वांग संपूर्न पुतला निकलता है और जहां भी केवली भगवान विरास्ते हैं वहां जाकर उनके चरन कमलों का स्पर्श करता है और स्पर्श करते ही वो वहां से वापस आकर मुनी के मस्तक में प्रवेश कर जाता है और उनकी संका का समादान हो जाता है इस आहरक सरीर के अरजन, निरगमन और प्रवेश की क्रिया एक अंतर मोहरत में समाप्त हो जाती है विसेशता ये है कि इसका बंदिया उपारजन सात्वे गुनस्तान में होता है और उदई या निरगमन प्रवेश आदी की क्रिया छटे गुनस्तान में होती है आगे गोतम बगवान मावीर से पूस्ते हैं कि आहरक सरीर कितनी प्रकार का होता है तो बगवान मावीर जवाब देते हुए बताते हैं कि आहरक सरीर एक ही प्रकार का होता है और उसकी जगन्य अवगाहना कुछ कम एक हाथ की होती है और उत्कृष्ट अवगाहना परिपूर्न एक रतनी यानि एक हाथ की होती है और ये आहरक सरीर रिद्धी प्राप्त छटे गुनस्तान वर्ती प्रमत सहियत सादू को ही होता है तो ये थी संचिप्त जानकारी सम वायांग सूत्र के आधार पर आज का प्रशन है अवदी ज्यान कितने प्रकार का होता है कमेंट में बताएं वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें